हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस नए वीडियो में। आज की वीडियो में जो बात करने वाले हैं, बात करने वाले हैं जो नया एकेडमिक सेशन चल आया है 2021-22 में, वो देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का। पहले हम लिटरेचर देखेंगे, फिर ग्रामर देखेंगे। मैक्सिमम 100 मार्क्स का पेपर होगा। लिटरेचर जो आप लिटरेचर देख रहे हो वो 40 मार्क्स का होगा, फिर बाकी जो आपका होगा वो 60 मार्क्स का होगा। चलिए देखा जाए। पहला जो आपका बुक है, टेक्स्ट बुक, उसका नाम है, उसका नाम है फ्लेमिंगो। क्या नाम है? फ्लेमिंगो। ठीक है, क्या नाम है? फ्लेमिंगो। इसमें आपको प्रोज और, रुकिए, प्रोज और पोइट्री आपको प-, मिलेगा। प्रोज से जो क्वेश्चन होगा, two short answer type question, दो आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे। इसमें पैसेज का क्वेश्चन नहीं होगा। वन लॉन्ग टाइप आंसर मतलब क्वेश्चन होगा, यानी दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे प्रोज से, एक two short answer type question, एक one long answer type question, यानी कि पच-, क्या कहते हैं, पच्चीस, सॉरी मैं गलती बोल दिया, आठ और पाँच, आठ और सात, सत्रह, पंद्रह मार्क्स के पेपर। ठीक है, पंद्रह मार्क्स आपका प्रोज होगा। फिर अगर हम आगे बढ़ें, पोइट्री देखेंगे तो पोइट्री आपका दस मार्क्स का होगा। पोइट्री में दो रहेंगे, three very short answer type question based on given poetry extract. उसमें आपको पोइट्री एक्सट्रैक्ट दिया जाएगा, मतलब पोइट्री का एक पार्ट दिया जाएगा, चार लाइन का पोएम, आठ लाइन का, उससे तीन आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे? तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दो दो मार्क्स के, यानी छः मार्क्स के। फिर उसके बाद क्या लिखा है, central idea of the given poem, question related to identification of the following figure of speech. ठीक है, हो सकता है आपको सेंट्रल आइडिया दे दिया जाए, या, या तो आपको पोइट्री, पोइट्री से क्वेश्चन आ सकता है फिगर ऑफ स्पीच को लेकर। तो figure of speech, simile, metaphor, personification, oxymoron, apostrophe, hyperbole, onomatopoeia. तो टोटल आप गिन सकते हैं one two three four eight, sorry one two three seven है। ठीक है, और फिगर ऑफ स्पीच होते हैं, लेकिन आपको सेवन पढ़ने हैं। कौन कौन से पढ़ने हैं? आ, सिमिली पढ़ना है, metaphor, personification, oxymoron, apostrophe, hyperbole और ओनोमोटोपोइया। ठीक है, तो इसमें से कुछ मैंने बता दिया फिगर ऑफ स्पीच, कुछ बताना बाकी है, तो इसके वीडियोस बन ज-, बन जाएंगे धीरे धीरे। ठीक है, तो ये आपको क्वेश्चन पूछना है, ये चार मार्क्स है, यानी कि ये दस मार्क्स इधर हो गए और पंद्रह मार्क्स इधर हो गए, टोटल कितने हो गए? पच्चीस मार्क्स। किससे? प्रोज और पोइट्री से पच्चीस मार्क्स। अभी च-, पंद्रह मार्क्स बाकी है सर लिटरेचर का, तो वो हम देखते हैं सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री से। ठीक है ना, तो इस जो बुक का नाम है वो है, बुक का नाम है विस्तास। ठीक है, पंद्रह मार्क्स का रहेगा। तो पांचवा छठवां क्वेश्चन, दो शॉर्ट क्वेश्चन रहेंगे वही सेम प्रोज वाले, चार चार नंबर के, और एक लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा सात नंबर का। तो हो गए ये पंद्रह, तो पंद्रह प्रोज, पन-, पंद्रह पोइट्री कितने हो गए? प-, तीस, और दस हो गए पोइट्री, यानी चालीस। तो यह हो गया आपका लिटरेचर पोर्शन का। ये एग्ज़ाम पैटर्न बता रहा हूँ मैं। अभी जो आपका सिलेबस है वो भी आपको जल्द ही मिल जाएगा, सिलेबस क्लास ट्वेल्थ का जो नया वाला सिलेबस है वो। ठीक है ना, तो अब चलते हैं, अब चलते हैं हम, हम नए मतलब जो नए मार्क्स हैं उस पर 60 मार्क्स पे, ठीक है। एक जो क्वेश्चन आपको रीडिंग से आएगा सेक्शन ए, ठीक है, ये क्वेश्चन जो है वो एक लॉन्ग पैसेज आपसे पूछा जाएगा। इसमें से चार क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, चार क्वेश्चन, और दो जो क्वेश्चन होंगे उसी पैसेज से दो वोकेबलरी बेस्ड क्वेश्चन होंगे, डेढ़ डेढ़ नंबर के, यानी कि तीन, तीन भी हो सकते हैं। नॉर्मली दो लिखा है तो दो मान लो डेढ़ डेढ़ नंबर के, यानी तीन नंबर हुआ। यहाँ थ्री इंटू वन किया है तो शायद ये हो सकता है कि आपसे तीन वोकेबलरी क्वेश्चन पूछ दे, या जो यहाँ लिखा है उसके हिसाब से दो और यहाँ जो लिखा उसके हिसाब से मुझे लग रहा है तीन, तो आप दोनों मान सकते हो। अगर दो पूछेगा तो डेढ़ डेढ़ नंबर का, अगर तीन पूछेगा तो एक एक नंबर का, ठीक है। तो चार आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसका आपका आंसर देना होगा। जो पैसेज है वो आपका पैसेज रीडिंग सेक्शन यानी कि लिटरेचर सेक्शन से आ सकता है, ठीक है ना। किससे आ सकता है? लिटरेचर सेक्शन से आ सकता है, या तो आप कह सकते हो अनसीन पैसेज टाइप का भी आ सकता है। अभी कंफर्म नहीं मैं बता पा, बता पाऊँगा आपको कि ये अनसीन पैसेज से आएगा कि लिटरेचर से आएगा। जल्दी ही मैं आपको कंफर्म बता दूंगा कि ये अनसीन पैसेज से आएगा कि नहीं। कैसे बताऊंगा, जब मैं क्लासेस ले लेने लगूंगा बारह की, तब मैं किसी न किसी एक वीडियो में आपको बता दूंगा कि देखिए जो मैंने बताया था सेक्शन ए रीडिंग वाला कि वो लिटरेचर बुक से आएगा या वो अलग से आएगा, वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अब चलते हैं आगे। आगे चलेंगे तो सेक्शन बी आता है। सेक्शन बी हम जब देखें जाएंगे तो इसमें दो क्वेश्चन हो सकते हैं, आर्टिकल और थ्री, आ, दूसरा तीसरा क्वेश्चन है लेटर। आर्टिकल में आपको डिस्क्रिप्टिव आर्टिकल, आर्गुमेंटिव, ऑटोबायोग्राफिक, ये सब आर्टिकल आपको लिखने आना चाहिए। अगर नहीं आता तो मैं बताने की कोशिश करूंगा। ये सौ से डेढ़ सौ वर्ड के अंदर आपका आर्टिकल होना चाहिए। दस मार्क्स का होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको स्किप नहीं कर सकते। या तो आपको लेटर लिखना आना चाहिए एडिटर को, बिजनेस लेटर या कंप्लेन लेटर, ये सब मैं बताऊंगा एक एक करके, ठीक है ना। ये दस नंबर का, तो बीस नंबर का आपका राइटिंग पोर्शन हो गया। इसमें क्या क्या रहेगा, आर्टिकल लिखना और लेटर लिखना, business letter, complain letter, editor, ये सब, एडिटर को लेटर लिखना, ये सब। और आर्टिकल में डिस्क्रिप्टिव लेटर, किसी डिटेल पर लिखना, आर्गुमेंटिव मतलब कोई आप अपनी बात रख रहे हो जिसमें आप आर्गुमेंट कर रहे हो कि ये सही है कि गलत है, उस पर आर्टिकल लिखा है। या ऑटोबायोग्राफिकल यानी आपने क्या आर्टिकल आप लिख रहे हो अपने बायोग्राफी पे, यानी अपने आप पर आर्टिकल लिख रहे हो कि मैं कैसा हूँ या मेरा जीवन कैसा बीता, उस पर आप आर्टिकल लिख रहे हो, ठीक है। ये सौ से डेढ़ सौ वर्ड के आसपास होना चाहिए, यानी कि एक सौ तीस, एक सौ चालीस वर्ड का होना चाहिए। तीसरा जो क्वेश्चन आप देख रहे हो वो लेटर का होना चाहिए, ये मैंने बता ही दिया। अब चलते हैं हम सेक्शन सी पर। सेक्शन सी जो है वो ग्रामर का है। वैसे आप देखा जाए तो राइटिंग सेक्शन भी ग्रामर में ही आता है, लेकिन हम इसको अलग ही पढ़ेंगे। चौथा पांचवा क्वेश्चन, ठीक है। ये जो क्वेश्चन होगा वो क्या होगा, ten very short answer type question based on narration. दस छोटे छोटे क्वेश्चन पूछेंगे, दो दो नंबर के आपसे पूछे जाएंगे। वो नरेशन हो सकता है, सिंथेसिस हो सकता है, ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है, सिंटेक्स हो सकता है, इडियम फ्रेजेस हो सकते हैं, और synonyms, antonyms, one word substitution और होमोफोन्स। ये तो पुराना आपका जो ग्रामर का सिलेबस था वही सिलेबस यहाँ पर डाला गया है। और आपका लास्ट क्वेश्चन जो होगा वो हिंदी English ट्रांसलेशन होगा, सात से आठ सेंटेंस होंगे उसमें और ये पाँच नंबर का होगा, ठीक है। तो ये पाँच नंबर का होगा आपका ये पाँचवा क्वेश्चन, और चौथा क्वेश्चन होगा दो दो नंबर के दस क्वेश्चन पूछाएंगे, यानी कि बीस क्वेश्चन। तो ओवरऑल आप देख सकते हो पाँच क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है, किसमें, जनरल English में आपसे पूछा जा रहा है, ठीक। पाँच ये, पाँच क्वेश्चन ये और छः क्वेश्चन ये, तो टोटल आप देख सकते हो टोटल कितने क्वेश्चन हुए, ग्यारह। तो आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो कितने पूछे जाएंगे, ग्यारह क्वेश्चन पूछे जाएंगे अलग अलग बेस से, ठीक है ना। साठ नंबर का ये हो गया, पंद्रह, पंद्रह सेक्शन ए, सेक्शन बी बीस, सेक्शन सी तीस, तो पच्चीस, ठीक है ना। उसके बाद लिटरेचर आपका पोर्शन आएगा जिसमें इस तरीके से क्वेश्चन आएगा। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, ये लॉन्ग क्वेश्चन पैसेज है, हो सकता है ये बाहर से भी आए, हो सकता है लिटरेचर से भी आपके बुक से ही आ जाए। मुझे जहाँ तक लग रहा है शायद ये बाहर से आएगा, ठीक है, लेकिन कंफर्म नहीं है। मैं किसी एक, किसी न किसी एक वीडियो में ये बात आपको बता दूंगा। और रही बात आ, वीडियो बनाने की लेसन पे, यानी सिलेबस पे, सिलेबस आपका जो नया है उसके हिसाब से लेसन पर वीडियो बनाने की, तो अभी मैं कुछ दिनों तक GRAMMAR पे वीडियो बनाऊंगा, उसके बाद मैं आपके चैप्टर वाइज चैप्टर लेसन बना बनाऊंगा, ठीक है ना। उससे क्वेश्चन आंसर बनाने की पूरी कोशिश करूंगा आपको कि आपको एग्ज़ाम, जब आपका एग्ज़ाम बहुत पास आएगा तब तक मैं कंप्लीट कराने की कोशिश करूँ। आपका सिलेबस बढ़ गया है, आपके लेसन भी बढ़ गए हैं, ये भी आपको याद रखना चाहिए। चलिए, आपने वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, लाइक करिए और चैनल सब्सक्राइब करिए, ताकि आपको class 12 का जो GRAMMAR का पोर्शन है वो मैं आपको कवर कराने की पूरी कोशिश करूँगा। साथ में लिटरेचर का भी पोर्शन आपको कवर कराने की पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक नई शुरुआत class 12 की। होप आप भी बेहतर करो, मैं भी बेहतर करूँ, इसी आशा के साथ हम एक नई जर्नी स्टार्ट करते हैं class 12 की। आपके लिए class 12 स्टडी मेरे हिसाब से टीचिंग, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं इसी के साथ इस पॉइंट को। आपने ये वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। Thank you so much for watching this video.